Hi guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। अपनी इस video में मैं उन top b-schools के बारे में डिस्कशन करूंगा जिनमें सेक्शनल कट ऑफ को कंसिडर नहीं किया जाता है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन लोगों ने अभी रिसेंटली 27 नवंबर में cat 2022 का एग्जाम दिया था। ठीक है, फिर हम लोगों का ट्वेंटी फर्स्ट में ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को हम लोगों का cat का रिजल्ट भी आ गया था। इस बार बहुत जल्दी रिजल्ट आ गया था, मतलब 15-16 दिन पहले रिजल्ट आ गया था। यूजुअली हमारा जो रिजल्ट आता था वो जनवरी फर्स्ट वीक में आता था, इस बार रिजल्ट हमारा थोड़ा जल्दी आ गया। फिर उस रिजल्ट में कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका सेक्शनल कट ऑफ को लेके बहुत ज्यादा डाउट है कि पता नहीं सेक्शनल कट ऑफ क्लियर होगा या नहीं होगा। तो मैं आपको अपनी इस video में उन कॉलेजेस के बारे में बताऊंगा, उन top b-schools के बारे में बताऊंगा जिनमें सेक्शनल कट ऑफ को कंसिडर नहीं किया जाता है। ठीक है, चलिए let's start करते हैं आज का ये सेशन। ठीक है, मतलब छोटा सा ही video है, ज्यादा बड़ा video नहीं है। This is our official Telegram channel MBA Pathshala. अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए तो आप टॉप इस Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आप लोगों को इस video के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ठीक है, सो uh, बच्चे uh, ये हमारे कुछ top b-schools हैं। ठीक है, यहां पर मैंने सब कुछ डिस्कशन किया है कि कौन सा कॉलेज है वो। ठीक है, ये हमारा कौन सा कॉलेज है, ठीक है, कॉलेज नेम क्या है, कितना फीस है, एवरेज पैकेज कितना है, cat में कट ऑफ कितना होना चाहिए आपका, ओवरऑल है ये कट ऑफ, और फॉर्म का लास्ट डेट क्या है। ठीक है, तो इनमें से कुछ एग्जाम्स, कुछ कॉलेजेस का तो मतलब जो लास्ट डेट है मतलब वो मतलब हो गया है, खत्म हो गया है। ठीक है, जैसे गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट का, ठीक है, जीआईएम का डेट क्लोज हो चुका है, जीएलआईएम चेन्नई का डेट क्लोज हो चुका है। ठीक है, तो बेसिकली मैंने यहां पर यह भी बताया है कि आपको कितना इन्वेस्ट करके कितना पैकेज मिलेगा। ठीक है, जैसे माइका अहमदाबाद का फी कितना है, 21 लाख है, बट एवरेज पैकेज कितना है वहां पर 19 एलपीए है। This is the average package, जो मीडियन पैकेज होता है। ठीक है, आईआईटी मद्रास का फी कितना है, 11 लाख है, और एवरेज पैकेज कितना है, 16.5 लाख है। ठीक है, एंड cat का परसेंटाइल कितना होना चाहिए यहाँ पर, 85 परसेंटाइल होना चाहिए। आईआईटी मद्रास में आपको cat का कितना परसेंटाइल चाहिए, 95 के अराउंड आपका परसेंटाइल होना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पर फिर हम लोग देखते हैं आईआईटी रुड़की। ठीक है, आपको पता होना चाहिए आईआईटीज में भी डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज होते हैं, डॉम्स होते हैं। ठीक है, तो आईआईटी मद्रास में हमें अराउंड चाहिए कितना, 95, और आईआईटी रुड़की के लिए हमें चाहिए 93 परसेंटाइल। आप आरओआई भी देख सकते हैं, आईआईटी रुड़की का फी कितना है और यहाँ पर एवरेज पैकेज हमारा कितना है, और यहाँ पर हमारा फी कितना है, हमारा एवरेज पैकेज कितना है। फिर आईएमटी गाजियाबाद, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स आईएमटी गाजियाबाद से कवर कर रहे हैं, डिसेंट कॉलेज है, आप यहाँ पे से भी एमबीए कर सकते हैं। ठीक है, फी हमारा 20 लाख है और हमारा एवरेज पैकेज इतना है, और ये बिल्कुल सही वैल्यू है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो आईएमटी गाजियाबाद से कवर कर रहे हैं, जिनमें से मैं कुछ लोगों का इंटरव्यू भी लूंगा। ठीक है, कि एमबीए करने के बाद वो लोग कहाँ पे प्लेस्ड हुए हैं, ठीक है। हाँ, इसमें दो तरह का आता है, एक इनका आईएमटी गाजियाबाद की अगर मैं बात बताऊं तो इनका दो तरह से, एक तो इनका क्लासेस यहीं पे चलती हैं गाजियाबाद में ही, एक इनका ये वाला कोर्स भी है कि एक साल इनकी क्लासेस आईएमटी गाजियाबाद में चलेगी और फिर एक आईएमटी दुबई में चलती हैं क्लासेस, ठीक है। तो इनका कुछ ऐसा भी प्रोग्राम है एक, ठीक है। डीएसटी दिल्ली, ठीक है, फी कितना है थर्टी टू के और एवरेज पैकेज कितना है, परसेंटाइल अपने को इतना, लास्ट डेट इसका जा चुका है फिफ्थ जैन 2023, तो ये भी क्लोज्ड वाला लगना था यहाँ पर, ठीक है। एंड फिर आता है आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर का फी कितना है और एवरेज पैकेज कितना है, परसेंटाइल कितना चाहिए, IIT Madras, IIT Kanpur, IIT Roorkee, ठीक है। इरमा, ठीक है, फी कितना है और एवरेज पैकेज कितना है, कितना परसेंटाइल अपने को चाहिए। केजी सोमैया मुंबई, केजी सोमैया का जो है हमारा कैट के थ्रू भी होता है और CMAT के थ्रू भी होता है, मैं आप लोगों को बता दूं CMAT का एग्जाम अभी होना बाकी है। फी इतना है और एवरेज पैकेज इतना है, परसेंटाइल इतना चाहिए कैट में। अगर कैट में आपका इससे भी कम परसेंटाइल है तो फिर आप CMAT के थ्रू भी एंट्री मार सकते हो केजी सोमैया में तो, ठीक है। फिर तो आपने मणिपाल है, एवरेज फीस इतना है, हमारे पास एवरेज पैकेज इतना है, ठीक है। और इसका मतलब लास्ट डेट भी दिया हुआ है मैंने आप लोगों को, ठीक है। एक सीरीज और है कुछ कॉलेजेस की, नारायण बिजनेस स्कूल अहमदाबाद, फीस हमारे पास सिक्स टू टेन लाख है, एवरेज पैकेज कितना है नाइन लाख है और cut off, CAT cut off हमारा इतना होना चाहिए, अभी ओपन है इसके फॉर्म, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर 12 लाख और हमारा एवरेज पैकेज इतना है, परसेंटाइल हमें 95 परसेंटाइल के अराउंड चाहिए। ये आईआईटीज को आप कंसिडर कर सकते हो, मैं पहले बता रहा हूँ। IIT Roorkee, IIT Kharagpur, IIT Madras, IIT Kanpur, मैंने इनके बारे में बताया आप लोगों को, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो आईआईटीज में अगर आपका परसेंटाइल 92, 95 के अराउंड है तो आप लोग आईआईटीज को कंसिडर कर सकते हो। आप इनके यहाँ पर आरओई भी देख लो, पैकेजेस इनके सही हैं। आईआईटी मद्रास का 16.5, आईआईटी कानपुर 16.5, आईआईटी रुड़की 16.8। तो इनके लास्ट डेट वगैरह कंसिडर कर लेना, मैं पहले ही बता रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। फिर ये तो स्नैप के थ्रू होता है, आप लोगों को पता ही है, ठीक है। इनका डेट तो जा चुका है, अब आप स्नैप के रिजल्ट का वेट कर सकते हैं। स्नैप में आपका इतना परसेंटाइल आना चाहिए, ठीक है। हाँ, फिर आईएमआई दिल्ली 20 लाख, हमारे पास 15.6 एलपीएस का एवरेज पैकेज होता है, 88 परसेंटाइल के अराउंड आपका परसेंटाइल होना चाहिए इसमें। आईआईटी दिल्ली मतलब ये कट ऑफ है इनकी, based on the previous data, based on the previous data ये कट ऑफ है कि इतनी कट ऑफ पे एडमिशन मिल गया था यहाँ पे, ठीक है। फिर एमएचआरएम आईआईटी खड़गपुर, ठीक है, आईआईटी खड़गपुर के दो हैं, तो एक वीजीएसओम है और एक एमएचआरएम, ठीक है। तो यहाँ पर एवरेज फीस इतना है और ये हमारा ये ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का है और इतना परसेंटेज अपने को चाहिए, लास्ट डेट उसका दिया हुआ है, ठीक है। तो IIT Delhi, IIT Kharagpur, IIT Kanpur, IIT Roorkee, IIT Madras, you guys can consider these IITs, ठीक है। फिर हमारे पास आईएमटी गाजियाबाद अच्छा कॉलेज है, नो डाउट, ठीक है। केजी सोमैया में CMAT के थ्रू भी जा सकते हैं, मैंने बता दिया, अगर कैट में इतना है तो इसके थ्रू भी जा सकते हो आप लोग, ठीक है। फीस अच्छा खासा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जीआईएम का डेट क्लोज हो चुका है, ठीक है। जीआईएम में CMAT के थ्रू भी हम लोग जा सकते हैं, जहां तक मुझे याद आ रहा है, Goa institute of management, yes, ठीक है, हाँ। और माइका अहमदाबाद, का हम लोगों ने देख लिया, फी कितना है और एवरेज पैकेज कितना है। तो these are the colleges, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ये हमारे कॉलेजेस थे जिनमें अगर हमारा CAT में किसी भी सेक्शन में कम परसेंटाइल आया है, हो सकता है आपका क्वांट अच्छा गया हो, एलआरडी अच्छा गया हो, बट आपका वीए बेकार हो गया हो, ठीक है, तो आप इन कॉलेजेस को कंसीडर कर सकते हो, but but the condition is आपको ओवरऑल परसेंटाइल होना चाहिए। और हाँ, आपके मन में ये भी होना चाहिए कि हाँ मैं बिना आईएम्स जाए भी एमबीए कर सकता हूं। मतलब मेरे बहुत सारे बच्चों से बात होती है, नहीं सर करना तो आईएम से ही है, तो वो कुछ अलग थॉट होता होगा उन लोगों का यार कि मेरे को तो आईएम से ही करना है, ठीक है। बट अगर आपको लग रहा है कि नहीं मुझे इसी साल एडमिशन लेना है, देखो अच्छा परसेंटाइल लाके आईएम से एमबीए करना, टॉप आईएम से ब्लैकी से एमबीए करना एक अलग फील है। बट अगर आप मतलब गैप नहीं ले सकते, ठीक है भाई फैमिली प्रेशर है, ऑलरेडी मेरा दो साल का गैप है, ठीक है, मैं और ज्यादा गैप नहीं ले सकता, फैमिली प्रेशर बन रहा है मेरे पास, खुद का प्रेशर बन रहा है, ठीक है, तो फिर आप मतलब कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। हाँ, जितने भी कॉलेजेस मैंने आप लोगों को बताए हैं, ठीक है, आप रिसर्च कर लो ढंग से, इनमें अप्लाई कर दो अगर आपका इतना परसेंटाइल आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे थे सर मेरा 90 परसेंटाइल आया, मेरा 92 परसेंटाइल आया, मेरा इतना, लेकिन मेरा डीएलआर बेकार हो गया, मेरा क्वांट बेकार हो गया, ठीक है, किसी दो एक सेक्शन बिगड़ गया, दो सेक्शन में बहुत अच्छा हुआ, तो भाई स्पेशली उन लोगों के लिए वीडियो था, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को थोड़ा हेल्प पहुंचाएगी, ठीक है, जो बच्चे भी थोड़ा कंफ्यूज थे कि कौन कौन से कॉलेज में सेक्शनल कट ऑफ होती है नहीं होती है, उन लोगों के लिए मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा, ठीक है। अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, और कोई भी सजेशन हो तो आप लोग अपना इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर दे सकते हैं। बाकी फिर हम लोग मिलते रहेंगे, ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अच्छा, one more important thing guys, एक बात और बता देता हूं मैं आप लोगों को, अगर आप लोग CMAT को टारगेट कर रहे हो तो CMAT वाले बच्चों के लिए मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया था ऑल अबाउट CMAT। CMAT का मैंने सबको डिस्कस किया। हाँ, अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया, but based on the previous data जो हमारा एग्जाम होता है या तो वो मार्च लास्ट में होता है या अप्रैल के फर्स्ट सेकंड वीक में हो जाता है, ठीक है। तो हम लोग इस बार भी एक स्टेप करके चल रहे हैं, तो मार्च लास्ट में होगा, अप्रैल के फर्स्ट सेकंड वीक में होगा। तो उसके लिए मैं अपने यूट्यूब पे क्लासेस शुरू करने वाला हूँ, ठीक है। पूरे डिटेल में हम लोग कवर करेंगे। बहुत सारे बच्चों का था सर आपने जो क्वांट की क्लासेस ले रखी हैं वो तो CAT थोड़ा अपर लेवल है, आप इन एग्जाम्स के लिए क्वांट कब कवर कराओगे, तो मैं पूरा कवर कराने वाला हूँ, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Be active on the YouTube channel, YouTube channel पे एक्टिव रहो और साथ ही साथ Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहीं पर उन क्लासेस के लिंक आएंगे। क्लासेस लाइव होंगी हमारे यूट्यूब चैनल MBA Pathshala पर, ठीक है। सब कुछ पूरा प्लान है, ठीक है, कैसे कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है, कहां से प्रैक्टिस करनी है, कौन सा टेस्ट लेना है, ये सब चीजें प्लान है, ठीक है। तो be active on the Telegram channel and YouTube channel. Okay guys, bye bye, take care.